हर साल की तरह इस साल की ईद ए मिलाद के मौके पर यवतमाल जिले के दिग्रस शहर में मौलाना अब्दुल कलाम मार्केट लाइन में कादरी ग्रुप की ओर से बड़े पैमाने पर स्वादिष्ट शाकाहारी भोजन वितरण कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस मौके पर कादरी ग्रुप ने कौमी एकजहती के लिए मशहूर दिग्रस शहर की हिंदू मुस्लिम एकता की मिसाल को साकार किया।
हमेशा की तरह इस बार भी ईद ए मिलाद की पूर्व संध्या पर कादरी ग्रुप ने शुक्रवार को तमाम दिग्रस वासियों के लिए महाप्रसाद वितरण कार्यक्रम का न सिर्फ आयोजन किया, बल्कि इस कार्यक्रम में शहर के सभी जाति धर्मों के आम और खास नागरिकों को शामिल कर दिग्रस शहर की हिंदू मुस्लिम एकता को साकार किया। इस कार्यक्रम में कादरी ग्रुप के बुलावे पर शहर के विभिन्न क्षेत्रों में सक्रिय प्रतिष्ठित लोगों ने खुशी खुशी इस समारोह में उपस्थिति दर्ज की। इस कार्यक्रम में राजनीति क्षेत्र, सामाजिक क्षेत्र, पत्रकारिता आदि सहित व्यापारी बंधुओं और दिग्रस शहर के नागरिकों ने इस कार्यक्रम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। कार्यक्रम का आगाज कुरान पठन, नाते पाक और फातिहा खानी से हुआ। इस दौरान कार्यक्रम में शहर के प्रतिष्ठित नागरिकों ने शिरकत कर इस कार्यक्रम के आयोजकों को शानदार आयोजन की बधाई भी दी।
12 साल से हम हर वक्त यानी यहाँ पर शरीक होने का प्रयत्न करते हैं। इस मौके पर कादरी ग्रुप को मैं दिली मुबारकबाद देता हूँ और ये कार्यक्रम उनका हमेशा ऐसा ही चलता रहे, इसलिए अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ।
भी के इस अवसर पर आयोजित इस कार्यक्रम में 12 साल से यह कार्यक्रम हो रहा है। हिंदू मुस्लिम एकता का यह कार्यक्रम बहुत अच्छी तरीके से कादरी ग्रुप से के तरफ से आयोजित किया जाता है। हमारी तरफ से भारतीय जनता पार्टी जिला के तरफ से पूरी शुभेच्छाएं देते हुए इस कार्यक्रम को यशस्वी करने के लिए सभी कार्यकर्ताओं का अभिवादन करता है।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इस ईद के शुभ पर्व पर मैं सभी मेरे भाइयों को और इन आयोजकों को तहे दिल से शुभकामनाएं देता हूं। और आज इस ईद के निमित्त दो शब्द बोलकर मैं अपनी रजा लेता हूं। क्यों लड़ती है दुनिया आपस में, ये बात समझ में नहीं आती। क्यों लड़ती है दुनिया आपस में, ये बात समझ में नहीं आती। मजहब पे लड़ना ना तो गीता ना कुरान सिखाती।
आप सभी को फिर से एक बार ईद की तहे दिल से शुभकामनाएं। धन्यवाद।
अंतिम प्रेषित मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके जन्मदिन के अवसर पर कादरी ग्रुप की ओर से हर साल जो यहाँ पर अन्नदान का कार्यक्रम रखा जाता है, ये निश्चित ही एक सराहनीय उपक्रम है। और इससे दूसरी बात कि हिंदू मुस्लिम एकता का भी प्रदर्शन होता है, जो कि इस्लाम धर्म और अंतिम प्रेषित मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपेक्षित है। सर्वधर्म के लोगों को साथ में लेकर जो धार्मिक उत्सव होते हैं वो मनाना, यही इस्लाम धर्म का सच्चा पैगाम है और यही अंतिम प्रेषित मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपेक्षित है। मैं पुनश्च सभी आयोजकों को बधाई देते हुए अपनी वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद।
इस कार्यक्रम में भाजपा तहसील अध्यक्ष रविंद्र अरगड़े, शिवसेना एकनाथ गुट के सुधीर देशमुख, उद्धव ठाकरे गुट के वरिष्ठ शिवसैनिक पूनम पटेल, पूर्व उप नगर अध्यक्ष जावेद पटेल, भाजपा पदाधिकारी एडवोकेट विवेक बनगिनवार आदि सहित बड़ी संख्या में शहरवासी उपस्थित थे। इस दौरान कार्यक्रम में शिरकत करने वाले सभी मेहमानों का सत्कार किया गया। मालूम हो कि इस कार्यक्रम में दिग्रस शहर के तमाम हिंदू मुस्लिम बंधुओं ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हुए महाप्रसाद यानी तबरूफ का लुत्फ उठाया। आयोजकों ने स्वादिष्ट भोजन शहीद मीठे पकवान व्यंजन का एहतमाम भी किया था। कादरी ग्रुप के पदाधिकारी और सदस्यों ने उपरोक्त आयोजन को सफल बनाने के लिए परिश्रम किया। कुल मिलाकर ये कार्यक्रम बेहद सराहनीय साबित हुआ, जिसमें ईद ए मिलाद के मौके पर शहर की एकता और कौमी एकजहती की मिसाल इस कार्यक्रम के जरिए हकीकत में साकार की गई। INBCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।